갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수.
हेलो एवरीवन, मैं हूं sumi, स्वागत करती हूँ आपको मेरी इस चैनल में। हम हमेशा क्या करते हैं, मार्केट से बहुत सारे ऐसे चीज़ें लेके आते हैं जो कि हमारा घर में भी वैसे वाला चीज़ बन सकता है और पड़ा ही होता है। हम उसको तो नज़रअंदाज कर लेते हैं और उसको वेस्ट सोच के फेंक देते हैं और मार्केट से पैसा दे के वही चीज़ को आ, हम क्या करते हैं, खरीद के लेके आ जाते हैं। आपके साथ आज कुछ कपड़े को कैसे यूज कर सकते हैं, वो भी ज़ीरो कॉस्ट और ज़ीरो मेहनत में, तो वैसे वाला आइडिया मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ऐसे तो देखे होंगे ये वाला स्क्रीन जो कि वेस्ट कपड़ा पड़ा था उसी में ही बनाई थी। अभी मैं और एक आपके साथ आइडिया शेयर करूँ जो कि एक ही चीज़ में बहुत सारे सामान हमारा बन के तैयार हो जाएगा, जो कि हमारा daily life में यूज भी होगा। तो यहाँ पे मेरे बेटे का एक पेंट था जो कि विंटर वाला पेंट था और छोटे पेंट हमारा हम कुछ इसका काम में लेके नहीं आ सकते और इसका इलास्टिक भी ख़राब हो गया था और मेरे बेटे को छोटा भी हो रहा था। तो इसका प्रिंट ना काफ़ी सुंदर था और विंटर वेयर होने के कारण इसका डबल साइड भी था। तो मैं सोची इसको एक ही पेंट में से बहुत सारे हमारा यूजफुल वाला अगर चीज़ें बन जाएगा तो हम इसको वेस्ट क्यों फेंके। और हर चीज़ को पोछा बनाने की या डस्टर डस्टर कपड़ा बनाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। आप ऐसे छोटे छोटे कपड़े में भी बहुत सारी चीज़ें बना के तैयार कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो दोनों साइड्स में से दो कपड़ा यहाँ पे निकल गया है। और इसको अगर आपको थोड़ा सा अच्छा वाला सीजर होगा ना, उसमें आप अच्छे से कट करके इसका स्क्वायर शेप निकाल सकते हो। ये सीजर में ना इतना धार नहीं था और इतने अच्छे से कट भी नहीं रहा था, फिर भी कोशिश की थोड़ा सा अच्छे शेप से कट करूँ। तो यहाँ पे कट भी कर दी और यहाँ पे सिलाई भी कर दूँगी, कर दी हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरे हाथ अभी थोड़ा diy वगैरह बनाई थी तो इसलिए ध्यान नहीं दी और मैं आपके साथ वीडियो सेट करने में बैठ गई। तो इसका ना वो हाथ भी गंदा हो गया, प्लीज़ इग्नोर माई हैंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो मैं इस, इसको स्क्वायर शेप के कट करके चारों तरफ से सिलाई कर दी हूँ। बस हाथों में ही सिलाई की हूँ, फिर बस मशीन भी नहीं है। तो मेरी तरह भी आप भी ऐसे कोई बिगनर हो या आपके पास मशीन वगैरह नहीं है तो आप ज़रूर इसको ट्राई कर सकते हो। तो देख सकते हो मैं चारों तरफ से सिलाई कर दी हूँ और ये हमारा बन गया बहुत अच्छा क्यूट सा हैंकी। आप इसको किचन टॉवल की तरह भी यूज कर सकते हो, लेकिन मैं इसको हैंकी की तरह यूज करूँगी क्योंकि बहुत अच्छा कार्टून के प्रिंट है और काफ़ी सॉफ्ट है, क्योंकि बच्चों के कपड़े ना काफ़ी सॉफ्ट भी होते हैं। तो ये क्योंकि आजकल बच्चे क्या करते हैं, बहुत सारे ऐसे हैंकी लेके डेली डेली में कुछ ना कुछ हैंकी फेंक के ही आते हैं। तो आप मार्केट से लाते हो तो आप हमें क्या होता है कि दुख भी होता है कि एक हैंकी अभी नया लाए थे और फेंक दिया, लेकिन आप इससे बना के बहुत सारे आप हैंकी बना के तैयार कर सकते हो। अगर वो या इसको ना वो मतलब फेंक भी देंगे ना तो आपको इतना दुख नहीं होगा, क्योंकि आप वेस्ट कपड़े को यूज़ करके बनाए थे और इसमें ना कुछ पैसा भी खर्च नहीं हुआ था। तो इसलिए ऐसे टाइप का चीज़ें आप ज़रूर बना के तैयार करके रखिए। थोड़ी सी बस मेहनत चाहिए, बाकी आपका बहुत अच्छा चीज़ें भी यूज़ हो जाएगा, बहुत अच्छा अच्छा सामान आपका बन के तैयार हो जाएगा। इसमें तो मैं तीन चार हैंकी बना दी, उसके बाद थोड़ी बहुत कपड़ा बचा था तो इसका मैं यहाँ पे क्या करूँ, इसे सर्कल शेप का कट करके थोड़ा थिक थिक बना दी हूँ, जो और बीच में बस इसका सिलाई कर दी। बन गया ये मेरा एक हॉट पैड। तो यहाँ पे इसको किचन में आप जैसे रोटी वगैरह रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हो, या नहीं तो कहीं पर भी इसे हॉट पैड की तरह यूज़ कर सकते हो। देख सकते हो मैं दोनों टाइप का बनाई हूँ, एक में दोनों टाइप का ही प्रिंटेड रखी हूँ, एक में पीछे पीछे वाले साइड में सिम मतलब सिंपल रखी हूँ और अब फ्रंट साइड में थोड़ा सा प्रिंटेड रखी हूँ। बन गया ना मेरा दोनों ये जो हॉट पैड में इसको जो हॉट केस में ना जो नीचे डालने के लिए रोटी वगैरह जो गीला होता है उसी को, उसी के नीचे डालने के लिए, रोटी के नीचे डालने के लिए बनाई हूँ। तो आपको कैसा लगा मेरे सारे ये आइडिया कमेंट सेक्शन ज़रूर बताना फ्रेंड्स। मुझे तो मेरे मेरे लिए तो ये काफ़ी यूज़फुल है और मेरा जो वेस्ट कपड़ा था उसी से ही मैं यहाँ पे यूज़ किया तो मुझे भी काफ़ी खुशी हो रही है क्योंकि मैं बहुत सारे पैसा भी बचा दी और मेरे काम की चीज़ें भी बना दी। बस थोड़ी सी मेहनत है सिलाई करने की, उसके बाद मेरा बन गया बहुत अच्छा यूज़फुल वाला आइटम। तो यहाँ पे ना मेरे पास ऐसे एक पन्नी था, जैसे बच्चों के कपड़े वगैरह लाते हैं तो ऐसे मिलता है, आप इसको बिल्कुल मत फेंकिएगा। ऐसे आप बहुत सारे जगह में यूज़ कर सकते हो, जैसे ट्रैवल के टाइम भी यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप ऐसे छोटे छोटे कपड़े हो गया, हिंकी हो गया, या नहीं तो जैसे सॉक्स वगैरह हो गया, आप वो सारे रख के आप इसका ऐसे हैंग कर सकते हो। ट्रैवल के टाइम भी बहुत सारे सामान रख के इसमें ले सकते हो। आई होप ये वाला आइडिया आप सभी को पसंद आया होगा। चलिए और एक आइडिया आपसे शेयर करूँ, जो कि एक मैक्सी था, जो कि कपड़ा इसका ना कलर काफ़ी अच्छा था और इसीलिए मैं इसको यहाँ पे क्या कर रही हूँ, बेड साइड में फ्लोर मैट की तरह यूज कर रही हूँ। ये भी आपको bedroommakeover में शेयर भी की थी, फिर से आपके साथ एक बार शेयर करूँगी पुराने कपड़े को कैसे रीयूज कर सकते हैं। और एक मेरे पास एक वॉशिंग मशीन का कवर था और मैं अभी क्या कहूँ वॉशिंग मशीन चेंज कर दूँ, जो कि ऑटोमेटिक ले ली हूँ, तो ये सेमी ऑटोमेटिक का कवर था और वैसे भी इसके ना ख़राब हो गया था, इसका जो टॉप वाला पोर्शन है वो ख़राब हो गया था। बहुत टाइम से मेरा ये चला, कम से कम सात आठ साल से ये मेरा चल रहा था, अभी भी सही है लेकिन टॉप पोर्शन में थोड़ा सा ख़राब हो गया। इसको ना और कुछ तो करने से या इसको मतलब पोछा लगाना भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो और इसमें और कुछ हो नहीं सकता क्योंकि बाहर ये डस्ट वगैरह बहुत लगा था और वो थोड़ी बहुत दाग भी लग गया था। तो मैं सोची इसको पहले कि इसको डिस्कार्ड कर दूं, फिर मन में इतना थिक सा कपड़ा है इसको डिस्कार्ड करने से लिए कुछ दिन इसको यूज़ करके फेंकूंगी। तो देख सकते हो मैं इसका जो टॉप पोर्शन है उसको मैं यहाँ पे निकाल दी। उसके बाद यहाँ पे मुझे जो शेप में चाहिए ना उसी शेप में रख के सिलाई लगा दूंगी। आपको जैसे शेप में चाहिए, लंबाई में चाहिए, चौड़ाई में चाहिए, स्क्वायर में चाहिए या अगर राउंड में चाहिए तो उसी हिसाब से कट भी कर सकते हो। तो मैं जैसा है वैसे ही बस फोल्ड करके उसको यहाँ पे सिलाई कर दूंगी और हमारा मेरा बन जाएगा बहुत अच्छा ये फ्लोर मैट। ये बाथरूम का एक डालूंगी, बहुत थिक भी है और बहुत सॉफ्ट भी है। तो आप भी अगर ऐसे पुराना कवला कपड़ा मिल अगर निकाल निकल रहा होगा घर में तो बिल्कुल मत फेंकिएगा। इसका भी ऐसा आप पोछा लगाने से पहले आप इसे ज़रूर ऐसे टाइम में ऐसे चीज़ों से भी यूज कर सकते हो। बस चारों तरफ से सिलाई लगा दी, बन गया हमारा बहुत ब्यूटीफुल और लॉन्ग लास्टिंग वाला फ्लोर मैट। देख सकते हो मैं बाथरूम के आगे भी डाली हूँ, बहुत सॉफ्ट भी लगता है, काफ़ी अच्छा भी लग रहा है और पानी बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे सोख भी कर रहा है क्योंकि कॉटन की है और इसका कपड़ा थोड़ा डिफरेंट टाइप का है, तो बहुत अच्छा सा हमारा ये एक फ्लोर मैट बन के तैयार हो गया। इसके चारों तरफ आप पाइपिंग वगैरह दे के भी सिलाई कर सकते हो ताकि देखने में और भी रेडीमेड जैसा लगे और देखने में अट्रैक्टिव लगे। लेकिन मैं सारी ही चीज़ें सिंपल रखी हूँ ताकि कोई भी इसको बना सकते हो। आपको ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा कोई सामान की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको सिलाई में इंटरेस्ट है तो आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से इसको और भी तरीके से यूज कर सकते हो। मैं बस आपके साथ कुछ आइडिया शेयर की हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो से, तब तक के लिए बाय फ्रेंड, टेक केयर।